कैसे हो दर्सक मित्रो आप सभी का हार्दिक स्वागत है सेफटी टॉक के इस एपीसोड में आज के इस एपीसोड में हम बात करने वाले है फ्लेमेवल और एक्सप्लोजिव लिमिट के बारे में यानि की LEL और UEL के बारे में LEL की बात करे तो उसका फुल फॉर्म है लोवर एक्सप्लोजिव लिमिट और UEL की बात करे तो उसका फुल फॉर्म है अपर एक्सप्लोजिव लिमिट लोवर एक्सप्लोजिव लिमिट और लोवर फ्लेमेबल लिमिट की बात करे तो गैस या वास्प की नियोत्तम सांद्रता में जो प्रजलित होने पर जल जाएगी या तो फट जाएगी उसे निचली विस्पोटक सीमा यानि की लोवर एक्स्प्लोजिव लिमिट कह सकते हैं अपर एक्स्प्लोजिव लिमिट और अपर फ्लेमेबल लिमिट की बात करें तो गैस या वास्प की उप्री सांद्रता जो प्रजलित होने पर जल जाएगी या तो फट जाएगी यानि की एक्स्प्लोड हो जाएगी उसे उप्री विस्पोटक सीमा यानि की अपर एक्स्प् के बीच में आग या विश्फोट का खत्रा रहता है मगर इसके बाहर हमें आग या विश्फोट का खत्रा रहता नहीं है हालाकि UEL से उपर की सांदरता को खतनाक माना जाना चाहिए क्योंकि ताजी हवा के प्रवेश के कारण इसे पतला किया जा सकता है और विस्फोटक सीमा में प्रवेश कर सकता है इसी तरह LEL के बाद अगर उसी हवा में गैस का डिश्चाज जारी रता है तो यहाँ विस्फोटक रेंज में भी प्रवेश कर सकता है इस प्रकार उनकी एकादगता को प्रभावित करने वाली गैस और हवा के प्रवा के आदार पर विश्फोटक सीमा तक पहुचा जा सकता है वायू और गैस का तापमान भी प्रभावित हो सकता है इसलिए सीमा को अनुमानित मान माना जाना चाहिए गैस वास्प के लिए इसे हवा के परसंटेज एक परसंटेज यानि की 10,000 PPM में और पावडर के लिए ग्राम पर मिटर क्यूब हवा में व्यक्त किया जाता है LEL और UEL की जानकारी विस्फोटक रेंज की और जाने वाली स्थितियों से बचने के लिए और किसी भी व्यक्ति को किसी भी पोत या सिमित स्थान में प्रवेश करने की अनुमती देने से पहले इसका पता लगाने के लिए उप्यगी हो सकता है इस रेंज का पता लगाने के लिए explosive meter उपलब्द है अगर detection percentage LEL से कम आता है तो हमें हर एक safety device जैसे के alarm control और trip वही पे लगा होना चाहिए और fire prevention equipment भी वही पे होना चाहिए